नमस्कार, आज हम हैं बालामऊ विधानसभा। बालामऊ Hardoi की विधानसभा सीट है। यहाँ से टिकट लगभग सबके फाइनल हो चुके हैं। आपको क्या लगता है प्रदीप जी, इस बार जो है बाबा की वापसी होगी क्या?
सर, बाबा की वापसी हंड्रेड परसेंट बिल्कुल तय है और इसमें कोई शक नहीं है। कोई पार्टियों में इतनी दम नहीं है कि बाबा जी को मुख्यमंत्री पुनः मुख्यमंत्री बनने से रोके। ये बिल्कुल तय बात है, बाबा जी पुनः प्रधानमंत्री बनकर लखनऊ में मुख्यमंत्री बनेंगे।
आप बताओ।
योगी बाबा बनेंगे, क्योंकि योगी बाबा ने काम बहुत अच्छे किए हैं।
जैसे
जैसे कि हमारा राम मंदिर का, हमारे बुजुर्गों की एक वो थी, हम लोग हिंदू होने के बावजूद राम मंदिर नहीं बना पाते थे, ऐसा क्यों? अगर उनको देखा जाए राम मंदिर हमारे बनाने के लिए नहीं बनाने देते थे, क्यों नहीं बनाने देते भाई? हमारी चीज़ है, हमारे भी अधिकार है, हम भी बना सकते हैं। हम अगर बोलते नहीं बनाना नहीं बनाने, ऐसा क्यों भाई? राम मंदिर बनाने का आप जरूर बने।
वो तो सुप्रीम वो तो सुप्रीम कोर्ट का आदेश है ना भाई।
सुप्रीम कोर्ट से ही तो भैया सब चीज़ तो कायदा कानून से होता है ना। कायदा कानून होने के बावजूद कायदा होता था कि उन्होंने कि Akhilesh की सरकार जब थी तो उन्होंने क्या ये जो क्या करते थे, इसका बनता था जहाँ शमशान घाट का गिरदा कराते थे, कब्रिस्तान कराते थे, तो मंदिर का नहीं निर्माण करा सकते थे, उनका भी तो अधिकार होता था।
कब्रिस्तान।
अब उनको क्यों याद आता है कि अब हम कृष्ण कृष्ण बोलेंगे, कृष्ण का भी निर्माण करेंगे? ऐसा थोड़ा ना बाबा, हम हिंदू हैं तो हिंदू वाली बात करेंगे।
अवस्थी जी, क्या लग रहा है आपको, इस क्या samajwadi party ने जिस तरह से छोटे दलों से गठबंधन किया है, आपको लगता है कि सपा वापसी कर रही है?
जी। सपा कभी वापसी नहीं कर सकती है। पिछली बार भी गठबंधन किया था इन्होंने चार चार लोगों ने, फिर भी फ्लॉप रहा था। इस बार भी फ्लॉप रहेगा। बाबा एक सौ दस परसेंट आएंगे।
बाबा एक सौ दस परसेंट आएंगे।
बिल्कुल।
प्रभाकर, क्या लगता है आपको?
जी बिल्कुल, योगी सरकार होनी चाहिए।
योगी सरकार के कोई पांच काम बताओ जो आपको अच्छे लगे। दो काम बताइए आप, आप बताइए, दो काम कोई बताओ।
ये राम मंदिर और
राम मंदिर निर्माण, आप बताओ कोई योगी सरकार, योगी बाबा को आप वापस ला रहे हो, आप बताइए कोई काम बताइए योगी बाबा के।
जी।
बाबा का काम अच्छा है। अब देखो यूपी में दंगा नहीं होता था पहले, तो दंगा तो अगर हम लोग हम सिटी से भी आते हैं, हमारे जो गांव के आदमी हैं वो भी सिटी से आते थे क्योंकि आज जा रहे हैं, अगर आज गांव जाने, गांव के बंदा अगर जा रहा है, पता लगा वो धरना प्रदर्शन रखे हुए हैं। धरना प्रदर्शन देने का बाबा ने बोला धरना प्रदर्शन दो, हमें कोई दिक्कत नहीं, धरना प्रदर्शन एक लिमिट में दो, लिमिट देने के बाद कि मतलब सड़क पर मत दो, एक साइड में दो। अब आदमी अगर निकलने वाला वो भी दिक्कत करता है कि बोलो हमको जाना है, रोजगार को वो चाहिए ना, तो ड्यूटी नहीं पहुँचेगा, तब आदमी बोलता है कि
तो रोजगार के लिए तो लोग बोल रहे हैं कि रोजगार है ही नहीं। आप आप युवा हैं, आपको क्या लगता है रोजगार, इस रोजगार के मामले में सरकार कितना खरी उतरी है?
सर, बहुत किया है इस सरकार ने जो कि योगी बाबा की है। यहाँ पर हमारा राज्य जब से बाबा जी मुख्यमंत्री बने हुए हैं तब से लमसम हम लोग सुरक्षित हैं पूरी तरीके से यहाँ पर, और कोई गुंडा और माफिया यहाँ पर कोई राज नहीं कर रहा है। हम लोग बिल्कुल आज़ाद हैं, सुरक्षित अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं शौक से।
जी।
जी, हम कहना ये चाहेंगे, अब तक जब जितनी ही भर्तियां आप अब तक जितनी भी भर्तियां इस गवर्नमेंट bjp बाबा जी की सरकार में जितनी भी हुई हैं, सभी में लगभग पेपर आउट हुआ है, ठीक है। किसी प्रकार की कोई भर्ती नहीं हुई, सिर्फ यूपीपी को छोड़ दिया जाए, अन्यथा एक भी काम सही नहीं किया है। हमें तो लगता है, देखो हमारे बालामऊ क्षेत्र का तो माहौल बताएं तो यहाँ पर देखो bjp एंड बसपा के बीच में बढ़िया टक्कर होगी और रामबली वर्मा जी भी जो सपा से हैं वो भी अच्छी तरीके से चुनाव लड़ेंगे। और जो रह गई मुख्यमंत्री की बात, हम तो चाहेंगे कि साइकिल से जो कि अखिलेश यादव जी को मुख्यमंत्री बनाया जाए, क्योंकि युवा हैं, युवा युवाओं के तरीके से बढ़िया काम करेंगे बेहतरीन तरीके से। अब तक इस गवर्नमेंट में देखा जाए तो तो यूपीपी के अलावा कोई भी वरिष्ठ भर्तियां नहीं हुई हैं किसी भी प्रकार की। अभी देखो हाल ही में दंगा हुआ कल ही परसों बैक में एन टी पी सी के खिलाफ लड़कों को इतनी मेरिट जा रही कि सौ में लग रहा है पंचानवे परसेंट, ऐसा तो कदापि नहीं हो सकता। जो पेपर बनाते हैं वो भी नहीं पंचानवे परसेंट रिजल्ट को फ्लॉप कर सकते हैं, लेकिन ये सब गलत है। हमें नहीं लग रहा है कि इनकी सरकार बनेगी। हंड्रेड परसेंट परिवर्तन होना चाहिए, बार बार नहीं।
परिवर्तन होना चाहिए। इनका कहना है कि बार बार एक मौका नहीं है, आपको पाँच साल में परिवर्तन नहीं करना चाहिए।
Yes sir.
लेकिन आप अगर जिस तरह अखिलेश सरकार को लाने की बात कह रहे हैं, आप कोई पांच काम बताइए जो अखिलेश के आपको बहुत अच्छे लगे।
देखो अखिलेश की अगर हम बात करते हैं तो बहुत ही लाजवाब काम किया था, जो कि अगर डायल हंड्रेड किसी की देन है, अगर कोई भी कहता है तो अखिलेश की देन है। अगर एक सौ आठ एम्बुलेंस की देन है, वो भी वी I P then है, जो भी अखिलेश यादव ने बहुत ही बेहतरीन तरीके से काम किया था और बहुत ही लाजवाब, जैसे कि हाईवे बनवाए, बहुत ही अच्छी तरीके से युवाओं के लिए भी उन्होंने काम किया। बराबर देखो शिक्षा मित्रों के लिए था, जो कि बहुत ही अच्छी तरीके से उनको बढ़ चढ़ के हिस्सा दिया, अच्छा वेतन किया उन लोगों का बढ़ाया और बढ़िया तरीके से कई सारी भर्तियां भी कराई। और उसके बाद में इस समय बहुत ही बढ़िया तरीके से भाई हम तो यही कहेंगे कि सभी से कि सपा को वोट दीजिए, बढ़िया तरीके से उनकी सरकार बनाई जाए, क्योंकि युवाओं को रोजगार मिले।
अब हमारे साथ बात करने के लिए कुछ और लोग हैं, मैं उनसे बात करता हूँ। एक एक बार दादा उधर से आओ भैया, आप जो है, आप तो बुजुर्ग हैं, आपने बहुत सारे चुनाव देखे हैं, इस बार आपको क्या लग रहा है?
रामपाल हुई हैं।
रामपाल मतलब B J P कैंडिडेट, B J P B J P candidate.
हाँ हाँ हैं हाँ bjp.
तो आपको क्या लग रहा है कि जैसे कि इलेक्शन की अगर बात करें तो आप आपके पास जो सरकार कह रही है कि हम वृद्धा पेंशन, ये पेंशन, आपको पेंशन मिल रही
हाँ, पेंशन हमका मिल रही है, हम नौकर है ना, लेकिन खेती के पैसा हमका मिल रहा है, फ्री राशन दे रहा है।
है? किसानी वाला किसान सम्मान किसान सम्मान निधि मिल रहा है, राशन मिल रहा है,
हाँ हाँ, राशन मिल रहा है फ्री में, और हमका का चाहिए।
हम्म
हम तो योगी के जानित हैं, प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री हूँ।
चाहिए। आप कुछ और कहना चाह रहे हो? जी।
जी सर, देखो यहाँ की अगर बात करें इस क्षेत्र की, बालामऊ विधानसभा एक सौ साठ से जो हमारे बीच में रामपाल वर्मा जी हैं, और यहाँ पे ये एक निर्धारित एंड एस सी की सीट है, तो यहाँ पर इस सीट पर एस सी का ही कैंडिडेट चुनाव लड़ता है। और ये जो क्षेत्र की बात करेंगे, ये जो अपना एक सौ साठ जो Balamau विधानसभा एस सी बहुमूल्य क्षेत्र है, इसीलिए यहाँ से जो और ये अपने पड़ोसी क्षेत्रीय विधायक हैं, इसी के लिए इनको ज़्यादा से ज़्यादा सभी लोग वोट देते हैं और आराम से जीत जाते हैं ये चुनाव।
इस बार क्या लग रहा है
इस बार भी माहौल तो ठीक ठाक है, मैंने वो बता ही दिया है। अभी यहाँ पर सिर्फ टक्कर, अगर धड़ टक्कर है तो किसी किसी की है तो बसपा की होगी या तो फिर भाजपा की, और तीसरे पे क्योंकि कैंडिडेट यहाँ से सही सही तरीके से नहीं चुन पाई है सपा।
समाज? आप कह रहे हो कि Balamau Vidhan sabha Seat से कैंडिडेट सही फाइनल नहीं हुआ, जिसका नतीजा ये होगा कि आगामी चुनाव में जो पार्टी है बस जो सपा कैंडिडेट है वो तीसरे नंबर पर रहेगा।
जी जी
आप अगर एक और दो नंबर, आपको क्या लगता है कि वापसी कौन, नंबर वन कौन रहेगा, नंबर टू कौन रहेगा?
नंबर वन पे तो फिर यहाँ से फिर बसपा जाना चाहिए, क्योंकि फिर यस फिर बसपा के लिए काफ़ी वोट है इधर साइड से। ठीक है
निश्चित तौर पर मुकाबला यहाँ काफ़ी दिलचस्प है। ऐसा नहीं कि कोई वन साइडर जीत जाएगा।
जी।
सपोर्टर bjp के भी हैं और बसपा के भी हैं, सपा के भी हैं और सबके अपने अपने दावे हैं। फिलहाल दस मार्च को जब नतीजे आएंगे तब पता चलेगा जीत किसकी होती है, हारता कौन है। लेकिन फिलहाल यहाँ पर जो इस कड़ाके की सर्दी में आज तो धूप निकली है, लेकिन कड़ाके की सर्दी में यूपी का सियासी माहौल गर्म है और आप भी तो अब आप भी अपने को आपको सुरक्षित रखते हुए ही मतदान सब लोग अवश्य करें और मतदान ज़रूर करें।